कि शिक्षक दिवस पर विद्यार्थियों के साथ काफी समय बिताता रहा और एक विद्यार्थी की तरह बिताता था इन छोटे-छोटे मालकों से भी मैं बहुत कुछ सिखता था मेरे लिए पांच सितम शिक्षक दिवस भी था और मेरे लिए शिक्षा दिवस भी था लेकिन इस बार मैं जे जी ट्वेंटी समीट के लिए जाना पड़ रहा है तो मुझे रमन कर गया का आज मन की बात में ही मेरे इस भाव को मैं प्रगट करूँ जीवन में जितना मा का स्थान होता है उतना ही सिख्षक का स्थान होता है मैं आज गोपी चन्जी को खेलाडी से अत्रीक के गुत्तम सिख्षक के लुप में देख रहा हूँ और सिख्षक दिवस पर पुलेला गोपी चन्जी को उनकी तपस्या को समरपन को और अपने आज भी हर महिने उनकी मुझे चिठी आती है हाथ से लिखी हुई चिठी आती है महिने भर में उन्होंने जो किताबे पड़ी है चिकर आता है कोटेशन्स आता है महिने भर मैंने क्या किया उनकी नेजर में वो ठीक था नहीं था जैसे आज भी मुझे क्लास्ट्रूम में वो पढ़ाते हो वे आज भी मुझे एक प्रकार से कोर्स्पोंडन्स कोर्स करा रहे हैं और 90 साल की अभी मैं भी उनके जो हैंड राइटिंग्स हैं मैं तो आज भी हरान हूँ कि इस अवस्था में भी इतने सुन्दर अक्षरों से वो लिखते हैं और मेरे बहुत ही खराब है इसके कान जब भी मैं किसी के अच्छे अक्षर देखता हूँ तो मेरे मन में आदर बहुत जादा ही हो जाता है जैसे मेरे अनुख है आपके भी अनुख होंगे आपके सिक्षकों से आपके जीवन में जो कुछ भी अच्छा हुआ है अगर दुनिया को बताएंगे तो शिक्षक के प्रती देखने के रवैये में बढ़लावाएगा एक गवरोग होगा और समाज में हमारे सिक्षकों का गवरो गढ़ाना हम सबका दाई तो है आप नरेंद्र मोदी एप पने सिख्षक के साथ फोटू हो अपने सिख्षक का साथ की कोई घटना हो अपने सिख्षक की कोई प्रेरक बात हो अब जुरूर शैर कीजिए